अगर आपने Abhi Tak apne bacho ko ye beetroot makhana cutlet nahi khilaya है तो आप श्योरली बहुत कुछ मिस कर रहे हो, क्योंकि ये उनके वेट गेन से लेकर ब्रेन डेवलपमेंट के लिए बहुत ही अच्छा है। तो चलिए देखते हैं इसकी क्विक सी रेसिपी। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम मखाने ओट्स का पाउडर बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच देसी घी लिया है, जिसमें मैंने एक कटोरी makhana डाला है। मखाने को हम थोड़ी देर रोस्ट होने देंगे और उसके बाद आठ से दस काजू डालेंगे। काजू मैं थोड़ी देर बाद इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि makhana रोस्ट होने में थोड़ा टाइम लेता है, काजू थोड़े जल्दी रोस्ट हो जाते हैं। हल्का सा सौटे होने के बाद यहाँ पे मैंने एक आधी कटोरी ओट्स लिया है। ओट्स में बहुत ही रिच फाइबर होता है, तो अपने बच्चों को ज़रूर खिलाएं। तो इसे भी हम अच्छे से रोस्ट कर लेंगे और इसे अच्छे से ब्राउन होने देंगे। बहुत ही अच्छी फ्रेगनेंस आने लगी है तो फ्लेम को हम लो कर देते हैं, आ, बंद कर देते हैं और उसके बाद इसका हम पाउडर बनाते हैं। पाउडर बनाने के लिए मैंने यहाँ पे जार लिया है, तो जो भी हमारा है इसे में अच्छे से हम इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसका ढक्कन लगा के इसे अच्छे से हम पाउडर बना लेंगे। तो ये देखिए हमारा पाउडर रेडी हो गया है। तो इसे अब हम साइड में रख देंगे। तो जब अभी हम cutlet बनाएंगे तो उसमें इसकी ज़रूरत पड़ेगी, तो इसे अभी हम साइड में रख देते हैं। तो यहाँ पे cutlet बनाने के लिए मैंने एक बाउल लिया है। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने एक बॉयल पोटैटो को अच्छे से ग्रेट कर लिया था, तो वो इसमें जाएगा। थोड़ी सी मैंने इसमें बीन्स डाली है, ऑनियन है और कैप्सिकम है और थोड़ा सा मैंने इसमें beetroot को कद्दूकस करके डाला है। तो एक beetroot डाला है, कद्दूकस कर लिया है। आप जो चाहें वो सब्जी डाल सकते हैं। इसमें मैंने तो आधा पनीर को अच्छे से ग्रेट कर ग्रेटेड करके डाल दिया है। आप सब्जियों में मैंने इसमें गाजर नहीं डाला है, ब्रोकली नहीं डाली है, थोड़ी ख़त्म हो गई थी तो इसलिए, लेकिन अगर आप बनाएं तो आप बिल्कुल स्किप ना करें। उसके बाद जो ओट्स और मखाने का हमने पाउडर रेडी किया है उसमें चार बड़े स्पून हम इसमें डाल देंगे। इससे बाइंडिंग बहुत ही बढ़िया आ जाती है। थोड़े से मसाले जाएंगे। मसाले में आ, पिसा काली मिर्च का पाउडर, धनिया पाउडर और भुना हुआ जीरा पाउडर डालिए। उसके बाद इसमें हम थोड़ा सा काला नमक डालेंगे और थोड़ा चाट मसाला डाल देंगे। टेस्ट बहुत ही बढ़िया हो जाता है। तो इसे हम अच्छे से अब सानेंगे, इसे अच्छे से हम मिला लेंगे। अगर आपको थोड़ा सा गीला लग रहा है तो जो हमने मखाने का पाउडर रेडी किया है वो आप और डाल सकते हैं, क्योंकि ये जितना अच्छे से डालेंगे उतनी अच्छी इसकी बाइंडिंग आएगी। तो आप उसे प्रॉपर शेप देंगे, नहीं तो शेप देने में ये टूट जाएंगे। शेप देने के लिए मैंने यहाँ पे हार्ट शेप का कटर यूज़ किया है। आपको जो शेप पसंद है आप उसमें दे सकते हैं, वो शेप में बना सकते हैं बच्चों के लिए। बच्चों को बेसिकली अट्रैक्ट करने के लिए शेप देते हैं कि वो अट्रैक्ट होंगे तो खाएंगे। तो बस इसे अच्छे से हम फिलिंग कर देंगे, इसे अच्छे से दबा देंगे चारों तरफ से और इसे हम अच्छे से फिर बहुत ही आराम से निकालेंगे। तो ये बहुत आराम से निकल आएगा। अगर आपने पाउडर अच्छे मात्रा में डाला है तो इसमें बाइंडिंग अच्छी हो जाएगी, तो ये बहुत ही आराम से निकल आएंगे। तो ये देखिए हल्का सा प्रेस करने के बाद ये कितने आराम से निकल आया और शेप देख सकते हैं कितना क्यूट लग रहा है। तो इसी तरीके से जितने भी हमारे cutlet हैं उनको हम ऐसे ही शेप देंगे।
आपने अभी तक ऐसे cutlet अपने बच्चे को ये ट्राई कराया है कि नहीं, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और सबसे बड़ी बात है, ये आप एक साल से बच्चे, एक साल के बच्चे से लेके बड़े तक को दे सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। आप देख सकते हैं कितनी रिच इंग्रेडिएंट्स इसमें पड़ी है। तो बच्चों से लेके बड़े तक सबको बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। तो सबके लिए बनाइए। अचानक से कोई गेस्ट आ जाए आप उन्हें भी दे सकते हैं, तो उन्हें भी बहुत पसंद आएगा। तो ये देखिए सारे cutlet हमारे रेडी हो गए हैं, देखने में कितने क्यूट लग रहे हैं। तो चलिए इन्हें फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे देसी घी का यूज़ किया है। आप चाहें तो किसी भी कुकिंग ऑयल से यूज़ कर सकते हैं, पर ये मैं अपनी बेटी को खिलाऊंगी तो मैं यहाँ पे देसी घी का यूज़ कर रही हूँ। एक ग्रीसिंग रबर से इसको अच्छे से ग्रीस कर लीजिए और बहुत ही आराम से इसे हम रखेंगे, आ, क्योंकि सॉफ्ट हो है अभी, इसे फ्राई तो हुआ नहीं है तो ये टूट सकता है, तो बहुत आराम से रखिएगा। देखिए अभी मैंने थोड़ी सी गलती करी तो ये हल्का सा टूट भी गया है। तो चलिए हमने सारे cutlet को इसमें रख दिया है। अब इसे ढक्कन लगा देंगे, इसे अच्छे से फ्राई होने देंगे। तो ये देखिए अच्छे से तीन से चार मिनट हो गए हैं और एक साइड से अच्छे से फ्राई हो गया है। तो बिल्कुल आराम से इसकी साइड चेंज कर देंगे, इसे हम पलट देंगे और इसे दूसरे साइड से भी हम अच्छे से फ्राई होने देंगे। तो ये देखिए इसका ढक्कन लगा देते हैं, फिर से तीन से चार मिनट इसे फ्राई होने देते हैं। तो ये रेडी है हमारे। अच्छा एक काम और कर सकते हैं, मैं तो अब इसको डायरेक्ट अपनी बेटी को देने वाली हूँ, लेकिन अगर आपको ब्रेड क्रम्ब थोड़े से और इसको क्रंची करना है तो इसमें आप ब्रेड क्रम्ब की कोटिंग कर सकते हैं। तो बस इसकी अच्छे से प्लेटिंग कीजिए, सॉस के साथ या किसी भी चटनी के साथ अपने बच्चे को खिलाइए। उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी, आप भी ज़रूर ट्राई।